जानी नहीं आ रहा है, महिलाएं परेसान है, छोटे छोटे बच्चे परेसान है, योगी हर दूसरे मही ने धरना देते हैं। बिलकुल यहां आते हैं, यहां रामकोट यलो जून लगता है, इसी महले में कट्रा इस्कूल में आके उन्होंने एक घर में खाना पानी भोजन करके भी गए लेकिन उनको यह महला नहीं दिखा, वो अपनी क्वाल्टी देखते हैं, अपने नेताओं की क्वाल्टी देखते ह तो महीने बाद जब वो हजार की बिल निकलती है तो घर का अपना रासन सीधा करेगा बच्चों को पढ़ाएगा कि बिल जाके भरेगा अखरी स्यारों के सरकार में अध्याजी के लिए बहुत काम होता था और आगे होता रहता है अब नेता, विधायक, मंत्री, पारिशाथ सबसे हम लोगों का भरोसा उठ गया है कोई भी है अब उनको यहां से हम लोगों का भरोसा उठ गया है क्योंकि अब ओट देने से पहले हम लोग 10 बार सोचेंगे पहले ये लोग अपनी जेब भरते हैं, बीच वाले अपनी जेब भरते हैं, आम पब्लिक क्या है वो पीस्ती रहती है, जब से ये योगी आए है जब इसे ऐसा स्वादा आने लगा पानी में, पहले सही रहता था, ऐसा कुछ नहीं रहता, तो महीने से पानी की दिक्कत है, ग कि जो सरकारी टीचर है वो भी अपने बच्चे को प्राइबेट में पढ़ा रहा है तो किसी कोई वजे वैलू कभी सरकारी स्कूल में कभी कोई आता है जंगर्णा के लिए बच्चे की पढ़ाई कैसी चल रही है बच्चे का खान पान क्या चल रहा है बच्चे काखा गागा सुरू से कच्छा एक से पांस तक बस वो सव तक गिंती में दस तक पहाड़े में और काखा गागा में खुश नमस्कार आप देखे रहे अपना उत्रप्रदेश नीज मैं हूँ आपके साथ विवेक यूपी विधान सभा चुनाव में जो है सिर्फ 6 मेने का वक्त बचा पड़ा है यूपी का चुनावी मूट जानने के लिए जो है मैं हर शहर हर विधान सभा सीट में निकल रहा हूँ जानना चाहरा हूँ कि हर वर्क के लोगों की क्या कुछ परिशानी है और क्या कुछ सुवधाय उनको साड़े-4 साल की कारिकाल में योगी सरकार में मिली या कितनी परिशानिया हुई इसी पर बाचित करने के लिए मैं इस वक्त अयुद्ध्या नगरी में वजूद हूँ और यह यलो जोन है जहाँ पर मैं फिलहल अपी नजार आ रहा हूं आपको और आसपास देख रहोंगे जैसा कि यह जो एर्या है यह एक मुसलिम तबका है यहाँ पर लोग बसते हैं यहां पर और यह महिलाय लोग भी यहां पर हैं बैठी हुई है और हम जानना छाहेँगे कि आखिरकर योध्य में विकास की बात योगी जी करते हैं कि हमने मंदिर दे दिया है हमने development दिया हमने बहुत कुछ किया है लेकिन यहां कितना development हुआ यहां पर कितनी सुर्माई इनलोगों की हुई है इस पर बात करें है जी कहना मैं आप मुनमक कही यहां कितना सही हुआ है जो आपके यहां इस जगा की बात ची कुछ नहीं हुआ है अगर यह नक्याना में बनवा रहे हैं कुछ कर रहे हैं तो हम लोग की जमीन जा रही है जमीन जा रही है जी और हमारे सरकार में अकली स्याव के सरकार में अजल जी के लिए बहुत काम होता था और आगए होता रहता है टीन मैंना बचा है चुनाओ का चुनाओ में इस बार आप किसको लगए है जी हैarna पर आए पर से हैं यहां पर जो है अब विकास के बारे मताई ज़रा की विकास यहां पर कितना हुआ है आप लोग के महले में विकास नहीं होता है विकास तो बड़े बड़े नेताओं का होता है जो नेता होते हैं विचौलिया खाने वाले विकास उनका होता है फोर लेंद बन रही है लोगों का दुकान जा रहा है ववसाय उजड रहा है भगवान को मतलब जमीन देने पे भगवान के सर पे छट करने पे लोगों के सर की छट चली जा रही है तो इसको विकास कहते हैं लोगों को एक डर खौफ लगा रहता है कि पता नहीं मेरा महुला बीसी में आ जाए उसकी भी नपाई हो जाए इसकूल दो साल से बंद हुए हैं और इसकूल में प्राइबेट अगर हम लोग बच्चों को पढ़ाते हैं तो उसकी फीस इतनी है कि क् लेकिन सरकार यह कहती है कि हम सिक्षक करें सिक्षा को बहतर बना रहे हैं उन्होंने यह भी कहा कि आप लोग मदरसों का भी उन्होंने नमीनी करण किया बहतर बनाया है पीचर जो भी होता है वह अपने बच्चों को प्राइबेट इसकूल में खुद पढ़ाना चाहता है लेकिन सरकार नहोकरी के लिए ट्राई अधिम्ति में दस्तक पहाड़े में काखा गागा में खुस रहते हैं तो क्या सरकार ऐसे बच्चों को सो नौकरी देगी जलिए आप सरकार की बात करें एक बाद्धिया में विकास की बड़ी-बड़ी बाते चल रही हैं लेकिन आपके गली महले में जो है कितना विकास हुआ परेशान है योगी हर दूसरे महीने धरना देते हैं यहां आते हैं यहां रामकोट यलो जोन लगता है इसी महले में कट्रा स्कूल में आके उन्होंने एक घर में खाना पानी भोजन करके भी गए लेकिन उनको यह महला नहीं दिखा वो अपनी क्वाल्टी देखते हैं अपने आज के पान साल पहले बहुत दिक्कत थी बहुत दिक्कत थी अखलेस का जमाना था इतनी दिक्कत थी कि यहां की महिलाएं बच्चे हम लोग जलकल पे धरना देते थे पेपर में आता था इसके बाद में तेज नरायन पांडे ने यहां पास करवाया एक पंपिंग सेट के यह जब लग गया उसके बाद में लगल बराबर पानी आता था अब वो जब खराब हो गया उसमें कुछ यहीसे गंदगिया हो गई या कुछ भी हो गया डिसबैलेंस हो गया तो दो महीने से Happy है घर्मी का दिन देख लीजिए सी एम के पास भी फोन गया एक मने बात की है तो लोग यही कह रहें कि अध्या का जो पानी हो सर्यू नदी होने की वज़ए से जो हर जगा सप्लाई में उसी तरह की मतलब वह स्वाद रहता है उसी तरह किसे गंदा नजर आता है ऐसा कुछ नहीं था जब से यह योगी आए है जब इससे स्वाद आने लगा पा सप्लाई दे लेकिन एक मजदूर आदमी जो दिनभर 300 की मजदूरी करके आता है और रात में 12 घंटा पंके चला के सो लेता है तो महीने बाद जब वह हजार की बिल निकलती है तो घर का अपना रासन सीधा करेगा बच्चों को पढ़ाएगा कि बिल जाके भरेगा तो इकल मिलाकर कि यहां पर बिजली की समस्या है अच्छा बिजली की सप्लाई कितने घंटे अब लोगों मिलती है लेकिन बिजली की सप्लाई तो मिलती है लेकिन बिजली का कितना आता है मैक्सिम अगर आप तीन चे चार लोग सदस हैं परिवार में मेरे घर में पांच काफी य कोभ सकते हैं कि मतलब अंगाई पानी की की समस्या बिजली में बहुत सारी योजना के ने कहे रहे हैं कि मुस्लिमों को पयंच लोगों के योजना के लिए कि योजना मिलती है पहले पूई योजना गिना दीज़ें साड़े-4 जाओ उधर जाओ कि महिलाएं सारा दिन वैसे परिशान हो जाती है इनके दर्वाजे पर दसकत दो वह दफ्तर में जाओ अपलाई आफिस में जाओ तो महिलाएं कहां दौडेंगी इसके लिए किराया भाड़ा चाहिए टाइम चाहिए इक बाब बताइए अखलेश शासन माय को ले करके और साथी साथ जो है मैं बात करना चाहूंगो ओएसी चार लोग निता है दो लोग तो अभी एंट्री मारने वाले हैं के जुझ इनको लेकि क्या कहेंगी और यह उसी तो हैदराबाद से आ रहे हैं के जिरीवाल दिल्ली में 300 इनूट बिजली फिरी दे रहे हैं तो क्या लगता है केजरी वाल आ सकते हैं गटवंदन मना के या अखलेश अच्छे है मायवती अच्छे कौन लग रहा आप साशन किसका होना चाहिए इसमें सबका भाला और बीजेपी तो कहती है सबका साथ सबका विकास फिर विकास की तो यहां बाती है तो सब बेचने पर ह अब नेडा विधायक मंतृरी पारिसाथ हम लोगों का भरोसा उठ गया है कोई भी आप उनको यहां से हम लोगों का भरोसा ओड़ गया है क्योंकि अब ओड़ देने से पहले हम लोग दस बार सोचेंगे पहले ये लोग अपनी जेब भरते हैं बीच वाले अपनी जेब भरते हैं आम पब्लिक क्या है वो पीस्ती रहती है पुलिस नौफरी में इतनी रहेगी कि गली गली पुलिस घुमेगी पुलिस करती क्या है पुलिस खुद नहीं सही है तो वो क्या रखवाली करेगी चली एक बाब बताईए कहा जाता है कि यहां पर अविध्या में इंटरनेशनल एयरपोर्ट आ रहे है मेडिकल कॉलेज आ रहे है अध्या को जो है टूरिस्ट प्लेज बनाया जा रहे है इंटरनेशनल लेवल पर डेवलेमेंट वह लेकिन बगल की जगा को ही डेवलेप नहीं कर पाई इस चुम्नाओं में इनके लिए कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि जिसकी टोपी उसी कसर जिसकी लाठी उसकी भायस हो रहा है यहां तो जो जीरो सीड़ी को इसारा मिलता चला जाएगा वो वही काम करता चला जाएगा आप मेरी बात को समझे बिलकुल मैं समझ रहूं आपकी बात को तो मायवती और अखिलेश का जो शासन था वो कैसा लगा आपको अब तक कुछ बेहतर था कुछ इन से बेहतर क्योंकि उन्होंने किसी का घर उजाड़ने के बारे में कभी नहीं सोचा उन्होंने कितना भी विकास सोचा कुछ भी सोचा यह फॉर लेंट हैर लाइंस इसमें बहुत से गरीब जो हैं बसती हैं उजड रही हैं और एक आप चिडिया जो घोसला बनाती है ना आप उसको उजाड के देखे तो बहुत तकलीफ माहत्मा हिए कि पहली बात संत महात्मा के लिए यह बाल बच्चे हैं कोई है नहीं तो सोचेंगे कोई है नहीं तो जंगल में वास करके वह रहेंके नहीं है इनको जोटा बरसी नहीं बनवास लेना चाहिए लेकिन चलिए एक बात ये जो बात आप कहें बिल्कुल सही मैं इसका समर्थन देता हूं लेकिन जानता कि सेवा के लिए बने हुए हैं प्या करते हैं जनता के लिए चार गाट आगे पीछे लगते हैं कि इसके दिल की भावनाएं में इसकी क्या है जब हमारे कुछ हाई नहीं तो हम क्या जाने जहूंगा ऑव ऐसी जैसे कहते हैं कि मुसलमान हमारे भाई हैं वो आपके परिवार के लगते हैं उनको क्या लगता है बस एक दिखावे की बात है अईसा कुछ नहीं है कि वो ऐसी है तो हमारे भाई हैं जो नेता सोसल मेडिया में वो जो आया वो किसी का न भाई न भतीजा न बहन न जमीनी ग्राउंड पर दोड़ भाग वो नेता है वो किसी का मीत नहीं है अचा अपना भला फिर दूसरे का भला चलिए अखलेश तो क्या लग रहा है इस बार आया ना उनका जो है गलत हुई होगा अगर चुनाओ लड़ भी रहे वो तो कह रहे हैं जहां पर मुसल्मानों की संक्यजाद है मोई पर चुनाओ भी लड़ेंगे और वो टिकट भी देंगे बाईया ऐसा है ये लोगों की गड अखलेश ने किया है ये बहुत बहुत घिनोना काम रहता है ये लोग सफेद पोसाक में अंदर ये लोगों का बहुत घिनोना काम रहता है ये खाली उपर से सामने के दिखावे से बहुत अच्छे रहे तो कुल मिलाकर ये आखरी सवाल है कि क्या फिर बदल करेंगे इस बार सत्ता में या लगने वाला है कि फिर बदल होगा या योगी जी आएंगे आएंगे योगी क्योंकि आप से हमने कहा ना जो फ़र्ष्ट स हुआ है और कोई भी और साड़े चार साल में आप लोगों को नहीं मिली आवाज के लावा नहीं पिजली पानी के समस्या भी भी इतला मीटर के समया घिर dh, नहीं मिलती है अच्छा लगा बात करके बहुत दो, सीसे बात स सरकार कर सबसे लेकिन फिर भी यह जगह अभी भी जो है विरान सी पड़ी है मैं कैमरा में से चाहूंगा कि चारों तरफ एक बार तस्वीर दिखा दें वीडियो के माध्यम से कि किस तरीके से जो है तो यह येलो जोन है जो कि अध्या नगरी में ही एक जगह है जो कि ज्यादा तर लो लोग यहां भी मुसल्मान तबकी के लोग रहते हैं और इन्होंने अपनी समस्चा को लेकर के बात कि